तो आज लेंगे हम अगले चैप्टर के बारे में Expansion and Consolidation of British Power. British शक्ति का या अंग्रेजी शक्ति का विस्तार और उसका सुदृढ़ीकरण के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि अंग्रेज जो आए थे भारत में, वो व्यापार करने के उद्देश्य से आए थे। 1600 ईस्वी में इंग्लैंड में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। हालाँकि इससे पहले भी पुर्तगाली, डच ये भारत में आ चुके थे। तीसरे नंबर पर यूरोपियनों में आए ये अंग्रेज इंग्लैंड से और ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित की गई थी, जिस, जिसने के पूर्वी देशों के साथ व्यापार करना था। तो व्यापार के उद्देश्य से आए थे, लेकिन भारत की राजनैतिक जो शिथिलता थी उसको देखकर इन्होंने भारत में अपना साम्राज्य स्थापित करने का निश्चय किया। भारत उस समय छोटे-छोटे राज्यों में बंटा हुआ था। मुगल वंश की या साम्राज्य की बात करें तो पतन की ओर अग्रसर हो रहा था। अंग्रेज़ों के लिए भारत में अपनी स्थिति को, अपने पैरों को जमाना और अपनी स्थिति को मजबूत करना कोई कठिन कार्य नहीं था। और इसी के अंतर्गत उन्होंने पलासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में लड़ी और उसके पश्चात सत्रह सौ चौंसठ को उन्होंने बक्सर का युद्ध लड़ा और इसी के अंतर्गत भारत में मुगल, भारत में अंग्रेजी साम्राज्य की स्थापना हुई। मुगल वंश जो था, साम्राज्य जो था, वो पतन की ओर बढ़ता चला गया। तो हम इसी के ही बारे में लेंगे और इसी के अंतर्गत हम बंगाल के बारे में, मैसूर के बारे में और मराठों के बारे में भी जानकारी हासिल करेंगे। लेकिन सबसे पहले आते हैं हम बंगाल में। बंगाल जो कि भारत के पूर्वी हिस्से में स्थित बहुत ही महत्वपूर्ण राज्य प्राचीन समय से, यहाँ पर भी आप मैप में देखें तो ये बंगाल आपको नज़र आ रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण राज्य प्राचीन समय से ही रहा है और शायद अंग्रेजी काल में ब्रिटिश अंग्रेज़ों के लिए भी ये बहुत ही लाभदायक साबित हुआ। तो बंगाल भारत के समृद्ध और उपजाऊ प्रांतों में सबसे पहले बाबर ने बंगाल के शासक नुसरत शाह को हराकर कुछ क्षेत्रों पर अधिकार स्थापित किया था। उसके बाद अकबर ने संपूर्ण बंगाल को अपने साम्राज्य में मिलाया। औरंगजेब की मृत्यु के बाद जब मुगल साम्राज्य का पतन होने लगा तो वहाँ का एक सूबेदार जिसका नाम था मुर्शिद कुली खां, तो मुर्शिद कुली खां जो था ये बंगाल में स्वतंत्र हो गया। मुर्शिद कुली खां के बारे में हम लेंगे। अठारहवीं शताब्दी में ये इसने एक स्वतंत्र राज्य स्थापित किया और ये 1717 ईस्वी में बंगाल का सूबेदार इसको बनाया था। मुगल बादशाह था उस समय फर्रुख सियर।
और तभी से ही ये एक स्वतंत्र शासक के रूप में कार्य करने लगा था। उसने बंगाल में हुए उन विद्रोहों को दबा दिया जिससे कि बंगाल में अशांति और अव्यवस्था फैल रही थी। और इसी के साथ साथ उसने क्या किया कि जो खर्चा था उसमें कटौती करके जो आर्थिक स्थिति थी उसको भी सुधारने का प्रयास किया। गरीब जो किसान थे, खेतीहर जो किसान थे उनको तकावी ऋण भी दिए और ताकि वो भू राजस्व चुका सकें। मुर्शिद कुली खां ने विदेशी कंपनियों और उनके नौकरों पर कड़ा नियंत्रण रखा, विशेष अधिकार का दुरुपयोग करने नहीं दिया। अन्य व्यापारियों की भांति उन्हें भी बराबर सीमा शुल्क देने के लिए मजबूर किया और इस बात का भी ध्यान रखा कि वो कानून का पालन कर रहे हैं या नहीं। हिंदू मुसलमान दोनों के लिए समान रोज़गार उपलब्ध करवाए। सत्रह सौ सत्ताईस में मुर्शिद कुली खां की मृत्यु हो गई और उसके पश्चात शुजाउद्दीन, ये उसका दामाद था मुर्शिद का, और ये बंगाल का नया नवाब बना। सत्रह सौ सत्ताईस से सत्रह सौ उनतालीस तक शासन किया और उसने भी अपने ससुर मुर्शिद कुली की नीतियों को जारी रखा और बंगाल में शांति व्यवस्था को बनाए रखा। सत्रह सौ उनतालीस में उसकी मृत्यु के शीघ्र ही पश्चात उसका बेटा सरफराज खां शासक बना, लेकिन उसे अली वर्दी खां ने हटा दिया और स्वयं गद्दी को संभाल लिया। इसके बाद बैठा अली वर्दी खां। अली वर्दी खां जो था ये मुर्शिद कुली और शुजाउद्दीन की भांति योग्य शासक था। बंगाल की उन्नति के को पथ पर ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। विदेशी कंपनियों और उनके नौकरों को अपने नियंत्रण में रखने का प्रयास किया। फ्रांसीसियों और अंग्रेज़ों को चंद्रनगर तथा कलकत्ता की किलेबंदी की अनुमति नहीं दी। किलेबंदी मतलब वो किले इत्यादि का निर्माण कर रहे थे या इसी के साथ साथ जिन जिन वो क्षेत्रों में रहते थे तो उसने उनको रोका। हिंदुओं से अच्छा व्यवहार किया। अपने पूर्व के शासकों की भांति उन्हें उच्च पदों पर नियुक्त किया। सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में उसकी जो है मृत्यु हो गई। फिर अगला बैठा गद्दी पर सिराजुद्दौला। सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खां की मृत्यु हो गई, लेकिन मृत्यु से पहले अपनी छोटी बेटी के बेटे सिराजुद्दौला को, क्योंकि उसका कोई बेटा नहीं था, तीन बेटियाँ थी उसकी, तो उसको वो अपना उत्तराधिकारी नियुक्त कर गया था। नाम था उसका सिराजुद्दौला। तेईस वर्षीय उसकी, तेईस वर्ष उसकी आयु थी उस समय। उसने विदेशी कंपनियों तथा नौकरों को अपने नियंत्रण में रखने का प्रयास किया, लेकिन क्या हुआ, शीघ्र ही अंग्रेज़ों के साथ उसको उलझना पड़ा और इसी के अंतर्गत सत्रह सौ सत्तावन में पलासी की लड़ाई उसको लड़नी पड़ी। ये था विशेष तौर पर सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ छप्पन तक बंगाल का ये छोटा सा इतिहास। और इसी के तहत अब लेंगे हम बैटल ऑफ प्लासी, प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। प्लासी की लड़ाई जो है ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण लड़ाई मानी जाती है भारत के, आधुनिक भारत के इतिहास में। यहाँ पर आप देखें बंगाल, और बंगाल में ही है ये पलासी। तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये लड़ाई जो है ये मानी जाती है। ये माना जाता है कि भारत में जो ब्रिटिश शासन है उसकी स्थापना एक राज्य, एक व्यक्ति और साथ ही साथ एक लड़ाई से हुई। जो अंग्रेजी राज्य को स्थापित किया गया वो किससे, जिसमें एक राज्य, एक व्यक्ति और एक लड़ाई का नाम आता है। अब राज्य कौन था? राज्य था बंगाल, और इसी के साथ साथ व्यक्ति था सिराजुद्दौला, और लड़ाई थी पलासी की लड़ाई। तो इन्हीं से शुरू होता है भारत में या बंगाल में जो ब्रिटिश शासन है वो शुरू होता है। तो प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में लड़ी गई, लेकिन इस लड़ाई के पीछे बहुत से कारण उत्तरदायी थे। बंगाल के नवाब अली वर्दी खां की 9 अप्रैल 1756 को मृत्यु हो गई और उसके पश्चात उसका दोहता सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना। लेकिन परिस्थितियाँ जो थी उसके पक्ष में नहीं थी और इसी के अंतर्गत अंग्रेज जो थे उसके शत्रु बन गए। तो पहला कारण था उत्तराधिकार संबंधी विवाद। अली वर्दी खां का कोई बेटा नहीं था, तीन बेटियां थी। अपने जीवन काल में अपनी सबसे छोटी बेटी के बेटे सिराजुद्दौला को अपना उत्तराधिकारी वो नियुक्त कर गया था, लेकिन स्थिति कुछ और हो गई। अली वर्दी की अन्य दो बेटियां और दामाद और उनके उसके जो अन्य दोहते थे उनको जो थे ये सब कुछ पसंद नहीं आया। अली वर्दी खां के जीवन काल में तो वो चुप रहे, लेकिन उसकी मृत्यु के पश्चात गद्दी के लिए दो और दावेदार पैदा हो गए। एक थी, एक तो हो गया अली, एक थी अलीवर्दी खां की बेटी घसीटी बेगम और दूसरा था उसका एक अन्य दोहता जिसका नाम था शौकत जंग।
तो बंगाल के कुछ दरबारियों ने भी उनका पक्ष लिया, जिससे सिराजुद्दौला की स्थिति कमज़ोर हो गई और ऐसी अवस्था में अंग्रेज़ों को भी अपने हाथ रंगने के लिए का एक सुनहरा मौका मिल गया। तो पहला कारण था ये। दूसरा कारण, किलाबंदी करना अंग्रेज़ों के द्वारा और फ्रांसीसियों के द्वारा। अंग्रेज़ और फ्रांसीसी व्यापारी और अधिकारी एक दूसरे के शत्रु थे। बंगाल में स्थित अपनी अपनी बस्तियों की किलेबंदी करनी शुरू कर दी। अलीवर्दी खां के सतर्क रहने के कारण उसके जीवन काल में वो इसमें सफल नहीं हो सके, लेकिन उसकी मृत्यु के पश्चात किलाबंदी करनी शुरू कर दी। सिराजुद्दौला ने सभी यूरोपियनों को अपनी बस्तियों की किलेबंदी बंद करने और गिराने को कहा। फ्रांसीसियों ने तो उसके आदेश का पालन किया, लेकिन अंग्रेज़ों ने ऐसा करने से इनकार कर दिया और इससे अंग्रेज़ों और सिराजुद्दौला के मध्य जो शत्रुता थी वो बढ़ती चली गई और ये लड़ाई का कारण बनी। तीसरा है नवाब के विरोधियों को अंग्रेज़ों द्वारा सहायता देना। नवाब के जो विरोधी थे, जैसे घसीटी बेगम थी और एक दीवान था, घसीटी बेगम का के एक दीवान राजबल्लभ, इससे जो थी वो विशेष तौर पर अंग्रेज़ों का घसीटी बेगम के दीवान राजबल्लभ से पत्र व्यवहार चलता रहता था। तो सिराजुद्दौला के मन में अंग्रेज़ों के विरुद्ध शंकाएँ उत्पन्न होना स्वाभाविक था और इसलिए भी ये भी लड़ाई का कारण जो है आगे चलकर बना। फिर है व्यापारिक सुविधाओं का दुरुपयोग। जो व्यापारिक सुविधाएँ दी थी मुगल बादशाह फर्रुख सियर ने तीन हज़ार रुपये वार्षिक के बदले में उसने जो है बंगाल, बिहार और उड़ीसा में निःशुल्क व्यापार करने का अधिकार दिया था कंपनी को, लेकिन कंपनी ने अपने दस्तक जो थे ये क्या किया उन्होंने, यानी दस्तक होता है अनुमति पत्र, तो जो दस्तक थे, जो अनुमति पत्र थे, उन अनुमति पत्रों को भारतीय व्यापारियों को बेच दिया, जिसके कारण अब वे सारे प्रांत में मुफ्त व्यापार करने लगे। और ऐसी स्थिति में सिराजुद्दौला जो था इसको सहन नहीं कर पाया, क्योंकि उसको इससे घाटा होने लगा और इसकी वजह से भी अंग्रेज़ों और सिराजुद्दौला के संबंध बिगड़ गए। फिर है कृष्णदास का मामला, अगला जो कारण है। सिराजुद्दौला ने अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए उसने जो विरोध, जो अपने जो विरोधी थे घसीटी बेगम शौकत जंग के विरुद्ध सख्त कार्यवाही करने की ठान ली। बड़ी चालाकी से घसीटी बेगम को अपने महल में कैद कर लिया और उसके दीवान राजवल्लभ के से हिसाब किताब मांगा। राजवल्लभ ने इतने में अपने पुत्र कृष्ण वल्लभ को अपने परिवार तथा सारी संपत्ति सहित अंग्रेजों के पास कलकत्ता भेज दिया। जब सिराजुद्दौला ने दीवान के पुत्र को वापस लौटाने के लिए अंग्रेज़ों को कहा तो उन्होंने स्पष्ट इनकार कर दिया। सिराजुद्दौला ये सहन नहीं कर पाया और इस तरह से उसको लगा कि अंग्रेज़ उसके विरोधियों को शरण देते रहते हैं और दोनों के जो संबंध थे, अंग्रेज़ों के के साथ जो संबंध थे सिराजुद्दौला के बिगड़ गए। इसके अतिरिक्त अंग्रेज़ अधिकारी रोजर ड्रेक ने सिराजुद्दौला के दूत का भी अपमान किया तो संबंध बिगड़ गए और ये भी लड़ाई का कारण बने। अगला है कासिम बाजार और कलकत्ता पर अधिकार। सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में घसीटी बेगम से निपटने के लिए के पश्चात सिराजुद्दौला ने अपने दू, दूसरे विरोधी शौकत जंग के विरुद्ध प्रस्थान किया, जो पूर्णिया का शासक पूर्णिया का शासक भी था। अभी वो रास्ते में ही था कि उसे कलकत्ता के अपने अंग्रेज गवर्नर ड्रेक का पत्र मिला, जिसमें उसने उसके निर्देशों को मानने में असहमति प्रकट की हुई थी। सिराजुद्दौला ने वापस लौटकर 4 जून सत्रह सौ छप्पन को उसने क्या किया, कासिम बाजार पर अधिकार कर लिया और 16 जून को कलकत्ता पहुँच गया और बिना किसी विशेष विरोध के 20 जून को उसने कलकत्ता को भी अपने अधीन कर लिया। फिर आगे एक घटना घटी जिसको कहा जाता है ब्लैक होल ट्रेजेडी या ब्लैक होल कांड या घटना भी आप, दुर्घटना भी आप कह सकते हैं। नवाब ने लगभग 146 अंग्रेजों को गर्मियों के एक दिन क्या किया, 18 फुट लंबे और 15 फुट चौड़े एक तंग कमरे में बंद कर दिया। दम घुटने के कारण लगभग 123 व्यक्ति मर गए और केवल 23 व्यक्ति ही जान बचा पा, बच पाई उनकी। और इस जिनमें एक था हालवेल, जो कलकत्ता काउंसिल का एक सदस्य था। लेकिन कुछ इतिहासकार कहते हैं ब्लैक होल ट्रेजेडी ये असत्य है, क्योंकि तत्कालीन रिकॉर्डों में भी इस प्रकार की किसी घटना का कोई वर्णन नहीं मिलता है। लेकिन समकालीन इतिहासकार गुलाम हुसैन ने भी अपनी पुस्तक सैरे मुनखरीन, इसमें जो है इस तरह की घटना का कोई वर्णन नहीं किया है, न ही मद्रास काउंसिल की रिपोर्ट में इस तरह की घटना वर्णित है। यदि इस घटना को सत्य मान लिया जाए तो भी इसमें सिराजुद्दौला का कोई हाथ नहीं था। लेकिन कुछ कहते हैं कि भाई ब्लैक होल ट्रेजेडी जो थी ये हुई और जिसमें 123 जो थे अंग्रेज ये मारे गए। और इससे भी क्या हुआ कि अंग्रेज जो थे ये क्रोधित हुए, अंग्रेज अधिकारी, और युद्ध या लड़ाई हुई। फिर है कलकत्ता पर पुनः अधिकार। कलकत्ता पर पुनः अधिकार सत्रह सौ सत्तावन को जब कासिम बाजार और कलकत्ता के हाथ से निकल जाने का समाचार मद्रास पहुँचा, वहाँ के अधिकारियों ने क्लाइव के अधीन एक सैनिक टुकड़ी जो थी और एडमिरल वॉटसन के अधीन एक नौ सैनिक टुकड़ी बंगाल की ओर रवाना कर दी। सिराजुद्दौला कलकत्ता को अपने एक सेनापति जिसका नाम था मानिक चंद के अधीन छोड़कर शौकत जंग के विरुद्ध कार्यवाही कर रहा था। मानिक चंद को अंग्रेजों ने खरीद लिया और इसलिए थोड़ी सी लड़ाई का दिखावा करके कलकत्ता छोड़कर वो भाग गया और जनवरी सत्रह सौ सत्तावन को कलकत्ता अंग्रेजों के कब्जे में आ गया। फिर है अलीनगर की संधि सत्रह सौ जनवरी सत्रह सौ सत्तावन को शौकत जंग से निपटने के बाद सिराजुद्दौला कलकत्ता वापस लेने का प्रयास करने लगा, लेकिन सफल नहीं हुआ। मजबूर होकर अंग्रेजों से उसने एक संधि की, अलीनगर की संधि 9 जनवरी सत्रह सौ सत्तावन के दिन अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के मध्य हुई, जिसमें नवाब ने अंग्रेजों की सभी बस्तियां, अधिकार और सुविधाएं वापस की। दूसरे अंग्रेजों को कलकत्ता की किलाबंदी की अनुमति मिल गई। और तीसरा क्या हुआ कि नवाब ने अंग्रेजों की बस्तियों, कारखानों को होने वाली हानि की पूर्ति करने का भी वचन दिया और अंत में अंग्रेजों को कलकत्ता में अपने सिक्के चलाने की भी अनुमति मिल गई। फिर इसके बाद चंद्रनगर पर अधिकार, कलकत्ता पर अधिकार हो गया, अलीनगर की संधि हो गई, चंद्रनगर पर अधिकार। चंद्रनगर थी किसकी बस्ती? फ्रांसीसियों की। मार्च सत्रह सौ सत्तावन को नवाब से संधि करने के शीघ्र ही पश्चात क्लाइव ने चंद्रनगर पर आक्रमण कर दिया और 22 मार्च सत्रह सौ सत्तावन को चंद्रनगर उसके कब्जे में आ गया। ये ऐसा समय था जब नवाब को चाहिए था कि वो फ्रांसीसियों की सहायता करता, लेकिन उसने सहायता नहीं की और चंद्रनगर को जो अंग्रेज़ थे उन्होंने अपने कब्जे में कर लिया। फिर अगला दसवां नवाब के अगला जो है ग्यारहवां नवाब के विरुद्ध षड्यंत्र। अंग्रेजों का फ्रांसीसियों के साथ यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध शुरू हो चुका था, इसलिए उन्हें इस बात का डर था कि बंगाल में उनका विरोधी नवाब कभी भी उनके हितों के लिए बड़ा हानिकारक सिद्ध हो सकता है। अंग्रेजों ने क्या किया, उन्होंने षड्यंत्र रचने शुरू कर दिए। मीर जाफर मीर जाफर जो था ये था सिराजुद्दौला का सेनापति और एक अन्य सेनानायक जिसका नाम था राय दुर्लभ, उनको अपने जाल में फंसा लिया। मीर जाफर को कहा कि उसको नवाब बना दिया जाएगा।
बंगाल के एक समृद्ध व्यापारी सेठ अमीचंद द्वारा बीच में पड़ने के परिणाम स्वरूप अंग्रेज़ों की मीर जाफ़र के साथ 10 जून सत्रह सौ सत्तावन को एक गुप्त समझौता हुआ। समझौता करने वाले व्यक्ति अमीन चंद ने ये भेद छुपाए रखने का 30 लाख रुपया मांगा। क्लाइव ने संधि की दो प्रतियाँ, दो कॉपियाँ तैयार करवाई। लाल प्रतियाँ जो नकली थी, उस पर अमीचंद को 30 लाख रुपए देने का वर्णन था, लेकिन सफ़ेद रंग के असली मसौदे पर उसका कोई वर्णन नहीं था। जब नकली मसौदे पर वॉटसन ने हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया तो क्लाइव ने उस पर वॉटसन के जाली हस्ताक्षर स्वयं कर दिए। और सिराजुद्दौला को 15 जून सत्रह सौ सत्तावन तक इस गुप्त संधि का पता भी चल गया था, लेकिन फिर भी वह कुछ करने के लिए असमर्थ था। संभवतः उसकी छोटी आयु और धोखेबाज परामर्शदाताओं के धोखे में फंसकर वो रह गया। अब क्या हुआ कि अब लेंगे हम प्लासी की लड़ाई की घटनाएँ। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को षड्यंत्र के पक्का हो जाने के पश्चात क्लाइव किसी बहाने की खोज करने लगा ताकि सिराजुद्दौला से युद्ध छेड़ा जा सके। शीघ्र ही उसने सिराजुद्दौला पर आरोप लगाया कि उसने अलीनगर की संधि का उल्लंघन किया है और फ्रांसीसियों के साथ और डचों के साथ मिलकर अंग्रेज़ों के विरुद्ध षड्यंत्र रच रहा है। नवाब ने इनकार करने पर भी क्लाइव जो था वो उसके विरुद्ध बढ़ गया। उसने जवाब का भी इंतज़ार नहीं किया पूरी तरह से और 22 जून के दिन दोनों की सेनाएँ एक दूसरे के आमने सामने प्लासी नामक गाँव के पास खड़ी हो गई। अगले दिन 23 जून को युद्ध शुरू हुआ। सिराजुद्दौला के पास पचास हज़ार सैनिक थे, जबकि क्लाइव के पास केवल बत्तीस सौ सैनिक थे। शुरू में जैसा कि मेल्सन का विचार है कि क्लाइव भ्रम में पड़ गया क्योंकि उसकी सेना शत्रु के मुकाबले बहुत कम थी, लेकिन हिम्मत से काम लिया उसने। दोपहर के समय नवाब की सेना पर हमला बोल दिया और मोहनलाल और मीर मदान के नेतृत्व में नवाब की थोड़ी सी सेना, कुछ फ्रांसीसियों ने अंग्रेज़ों का डट कर मुकाबला किया, लेकिन मीर जाफ़र और राय दुर्लभ के अधीन सेना का एक विशाल भाग जो था वो युद्ध में कोई भाग नहीं, उसने कोई भाग नहीं लिया। सिराजुद्दौला को धोखा दिया। पता लगा उसको कि भाई ये क्यों नहीं लड़ रहे हैं, लेकिन उसको पता चल गया कि ये धोखा दे रहे हैं। और इस तरह से क्या हुआ कि सिराजुद्दौला को युद्ध क्षेत्र से भागना पड़ा। कोई विशेष लड़ाई नहीं हुई, अंग्रेज़ों को जीत प्राप्त हो गई। अंग्रेज़ों ने इस युद्ध में लग के लगभग में लगभग उनके पैंसठ सैनिक मारे गए, जबकि नवाब के 500। सिराजुद्दौला पहले मुर्शिदाबाद पहुँचने और बाद में अपनी पत्नी को साथ लेकर पटना की ओर भागने में सफल हो गया, लेकिन पकड़ लिया गया और बाद में मीर जाफ़र के पुत्र मीरन ने उसका वध कर दिया और इस प्रकार धोखे से अंग्रेज़ों की विजय हुई और बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला हार गया। तो ये थी प्लासी की लड़ाई। आगे है इसकी परिणाम। परिणाम में पहला सिराजुद्दौला का वध, सिराजुद्दौला को मार दिया गया। दूसरा मीर जाफ़र नवाब बना। मीर जाफ़र को बंगाल का नया नवाब बना दिया गया। इस नवाबी के बदले मीर जाफ़र को एक भारी रकम, उसको जो थी लगभग एक करोड़ तिहत्तर लाख छियानवे हज़ार सात सौ इकसठ रुपये चुकाने पड़े उसको, तब उसको जो है नवाब बनाया गया। फिर व्यापारिक सुविधाओं की प्राप्ति भी अंग्रेज़ों को हुई। कंपनी के सम्मान में इससे काफ़ी वृद्धि हुई। कंपनी जो थी, जो कि पहले क्या थी, एक व्यापारिक संस्था थी, अंग्रेज़ तो व्यापार करने आए थे। कंपनी व्यापारिक से एक राजनैतिक संस्था जो है बन गई। और इस तरह से साथ ही साथ क्या हुआ कि विशेष तौर पर जो अमी चंद था, अमी चंद को नकली संधि दिखा दी गई और उसे एक भी पाई नहीं मिली। कलकत्ता को, कंपनी को कलकत्ता में अपने सिक्के चलाने, बनाने की भी स्वतंत्रता मिल गई। सारे प्रांत में कर मुक्त व्यापार करने की स्वतंत्रता, कंपनी को 24 परगने की ज़मींदारी प्राप्त हुई, जिसकी वार्षिक आय लगभग एक लाख पचास हज़ार पौंड थी। इसका महत्व बहुत ही महत्वपूर्ण लड़ाई ये मानी जाती है। बंगाल पर अंग्रेज़ों का नियंत्रण स्थापित हो गया, महत्वपूर्ण रही अंग्रेज़ों के लिए। कंपनी को आर्थिक लाभ 24 परगने प्राप्त हुए उसको, जिसकी के लगभग एक लाख पचास हज़ार पौंड वार्षिक आय थी। कंपनी के मान सम्मान में भी इससे काफ़ी वृद्धि हुई। दक्षिण में हो रहे अंग्रेजी फ्रांसीसी संघर्ष पर भी इसका गहरा प्रभाव पड़ा। और सबसे खास बात यह है कि भारत की विजय का मार्ग जो था ये तैयार हो गया अंग्रेज़ों के लिए। बंगाल में और क्रांतियों को जन्म दिया। तो इस तरह से ये प्लासी की लड़ाई जो थी ये हुई और अंग्रेज़ों के लिए खासकर ये बहुत ही लाभदायक साबित हुई। तो इतना ही।